हेलो दोस्तों, आपका Improve Learning चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। अब तक हम Samvidhan इस सीरीज़ के तीन पार्ट आपके सामने ला चुके हैं। आज ये चौथा पार्ट है। उम्मीद है कि ये वीडियो भी आपको पूर्व में अपलोड की गई वीडियो जितना ही पसंद आएंगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए हम आज का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने का अधिकार किसे होता है? तो दोस्तों इसका आंसर है संसद को। संसद किसी राज्य के नाम में परिवर्तन कर सकती है, जैसा कि अभी बीते दिनों में राज्य के नाम में तो परिवर्तन नहीं हुआ, लेकिन कई जगहों पे नाम पे क्या हुआ, बहुत सारे परिवर्तन किए गए। तो अगर राज्य की बात आए तो संसद कर सकता है परिवर्तन, ठीक है। और हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारत में निर्वाचन प्रणाली किस देश से अभिप्रेरित है, ठीक है। हमें पता है कि हमारा जो Samvidhan है ये कई देशों से मिल के बना है, ठीक है, कई देशों के Samvidhan से मिल के बना है। तो उसी तरह से जो हमारी निर्वाचन प्रणाली है वो फ्रांस से ली गई है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राज्यपाल की कार्यकारी शक्तियों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो राज्यपाल की जो कार्यकारी शक्तियां हैं उनका उल्लेख है अनुच्छेद एक सौ चौवन में, इसे आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हमें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा आज का अगला क्वेश्चन है कि कौन सा अनुच्छेद संसद को Samvidhan में संशोधन करने का अधिकार देता है? तो वो अनुच्छेद है तीन सौ अड़सठ, जो संसद को Samvidhan में संशोधन करने का अधिकार देता है, ठीक है। इसे आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है ये। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राज्यों की प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है अनुच्छेद तीन सौ पचास ए। अनुच्छेद तीन सौ पचास ए में बताया गया है कि जो राज्यों की प्राथमिक शिक्षा है वो मातृभाषा में दी जाएगी, ठीक है। अब चलिए चलते हैं हमें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को हटाने से संबंधित बातें किस अनुच्छेद में कही गई हैं? तो लोक सेवा आयोग को हम हटा सकते हैं, ऐसा कहा गया है अनुच्छेद तीन सौ सत्रह में। इससे संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं वो इसी अनुच्छेद में बताई गई हैं कि किस प्रक्रिया के द्वारा हम लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को पद से हटा सकते हैं, ठीक है।
अगला हमारा क्वेश्चन है कि Samvidhan को अंतिम रूप देने की कुल अवधि क्या थी? तो दोस्तों इसका आंसर है दिसंबर 1946 से प्रारंभ होकर ये नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक जाके हमारा Samvidhan पूरी तरह से क्या हो गया, बन के तैयार हुआ। ठीक है, अब चलिए चलते हैं हमें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि कौन से देश की नागरिकता जो है वो दोहरी नागरिकता है, अर्थात कौन सा देश दोहरी नागरिकता का प्रावधान करता है? तो इसका आंसर है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। अगर बात आ जाए हमारे देश की तो हमारे देश में एकल नागरिकता का प्रावधान है। ठीक है, इसके बारे में आपको मैं पिछले वीडियोज में बता चुका हूँ। अगला हमारा क्वेश्चन है कि सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य किस संशोधन से बना? तो ये थर्टी सिक्स अमेंडमेंट द्वारा जो सिक्किम था वो भारत का बाईसवां राज्य बना था। ठीक है, तो इसमें दो क्वेश्चन हो सकते हैं, सिक्किम भारत का कौन सा राज्य बना था छत्तीसवें संशोधन द्वारा, तो आप आंसर दोगे बाईसवां। और पूछे बाईसवां राज्य किस संशोधन द्वारा बना था, तो इसका आंसर होगा छत्तीसवें संशोधन द्वारा। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें Samvidhan संशोधन द्वारा कब हटाया गया? इसको मैं आपको पिछले वीडियोज में भी बता चुका हूँ। 20 जून 1978 को संपत्ति के अधिकार को हमारे मौलिक अधिकारों से, मूल अधिकारों से हटा दिया गया। ठीक है, अब ये हमारा कानूनी अधिकार है, संपत्ति का अधिकार। ठीक है, और जो मौलिक अधिकार हैं वो बस छः बचे हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकारों पर न्याय संगत प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसे है? तो दोस्तों हमारे मौलिक अधिकारों पर अगर कोई न्याय संगत प्रतिबंध लगा सकता है तो वो है संसद। ठीक है, संसद उस पर प्रतिबंध लगा सकती है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? तो दोस्तों इसका आंसर है 500। मतलब किसी राज्य की विधानसभा में अधिक से अधिक सदस्य कितने हो सकते हैं? 500 हो सकते हैं। ठीक है, नहीं 500 अभी तक किसी राज्य में है नहीं। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन है कि Samvidhan सभा के अध्यक्ष कैसे निर्वाचित हुए थे? तो दोस्तों इसका आंसर है Samvidhan सभा के अध्यक्ष प्रांतीय असेंबली द्वारा निर्वाचित हुए थे। चलिए अब चलते हैं हमें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि कौन सा आर्टिकल राष्ट्रपति को क्षमादान का अधिकार देता है? मतलब राष्ट्रपति जो मर्सी पिटीशन लोग राष्ट्रपति के सामने दाखिल करते हैं तो राष्ट्रपति को कौन सा आर्टिकल है जो वो अधिकार देता है दया का? तो आर्टिकल 72 है। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन है कि अनुच्छेद छिहत्तर का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद छिहत्तर का संबंध हमारा है महान्यायवादी या इसे कहते हैं अटार्नी जनरल ऑफ इंडिया। ठीक है, हमारा आज का अगला क्वेश्चन है कि पीएम के कर्तव्यों की व्याख्या किस अनुच्छेद में है? दोस्तों, पीएम के क्या-क्या कर्तव्य हैं इसको बताया गया है अनुच्छेद 78 में। किस अनुच्छेद में? 78 में, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला है कि अनुच्छेद 74 का संबंध किस प्रक्रिया से है? तो अनुच्छेद 74 का संबंध मंत्रिपरिषद के गठन से है, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अनुच्छेद 343 का संबंध किससे है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है 343, ठीक है, 343 से लेकर 351 तक ये सारा का सारा जिसका संबंध है वो संघ की भाषा से है। इसमें बताया गया है कि संघ की भाषा हिंदी होगी, ठीक है, और लिपि देवनागरी होगी, ठीक है। ये किसमें बताया गया है? अनुच्छेद 343 से लेकर 351 तक यही बताया गया है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि अनुच्छेद 110 का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद 110 का संबंध है धन विधेयक से, ठीक है। अब ये भी क्वेश्चन पूछता है कि कोई भी विधेयक धन विधेयक होगा, इसे कौन बताएगा कि ये जो विधेयक है ये धन विधेयक है? तो इसको मैं आपको अपने पिछले वीडियो में बता चुका हूं कि ये भी संसद ही निर्धारित करती है, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अनुच्छेद 21 ए का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद 21 ए का संबंध बहुत ही इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है अनुच्छेद 21 ए, क्योंकि यह बाल अधिकार से संबंधित है। 6 साल से 14 साल तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार होगा। ये किसमें बताया गया है? अनुच्छेद 21 ए में बताया गया है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार होता है? तो दोस्तों राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष मतदान द्वारा होता है, ठीक है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किसी भी सदन द्वारा लगाया जा सकता है, इसका वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो दोस्तों इसका वर्णन है अनुच्छेद 61 में, ठीक है। आर्टिकल 61 में बताया गया है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किसी भी सदन द्वारा लगाया जा सकता है, ठीक है, चाहे वो उच्च सदन हो राज्यसभा, चाहे निम्न सदन हो लोकसभा। अगला हमारा और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, कितने सदस्यों का चुनाव कर सकता है? तो इसका आंसर है 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। उम्मीद है कि Samvidhan से रिलेटेड आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन मेरे इन चार वीडियोस में मिल गए होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। Thank you.